हेलो एवरीवन, आप सभी दोस्तों का स्वागत करते हैं एक और नई इंपॉर्टेंट वीडियो में। सो इस वीडियो में बात करने वाले हैं पहले दिन के समाप्ति के बाद टाटा टेक्नोलॉजी आईपीओ की डे वन की सब्सक्रिप्शन स्टेटस आपको किस तरीके से कैसी देखने को मिल रही है। सभी आईपीओ की रिकॉर्ड, हाल ही में जिन आईपीओ की कंपनियों की आईपीओ आपको आते हुए देखने को मिली थी उन कंपनियों की बात करें तो रिकॉर्ड इस कंपनी के द्वारा ब्रेक आज के डेट में किया गया है। किस तरीके से कैसी यहाँ पे शेयर होल्डर्स कोटा में सही से अप्लाई करना होगा और ग्रे मार्केट प्रीमियम में जो तेज़ी दिख रही है उसके अकॉर्डिंग फिर से जीएमपी आपको कितने परसेंट प्रीमियम पे कारोबार करते हुए देखने को मिल रहा है और कितने कैटेगरी में आप अप्लाई कर सकते हैं, इनके बारे में भी इस वीडियो में डिटेल्स में हम लोग बात करेंगे। सो वीडियो को अंत देखिएगा और ऐसे ही daily IPO grey market premium और स्टॉक स्पेसिफिक अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही कमेंट सेक्शन में आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ भी जुड़ सकते हैं ताकि आपको टाइम टू टाइम छोटे मोटे अपडेट मिलते रहें। पहली बात, यदि हम लोग देखें टाटा टेक्नोलॉजी आईपीओ की कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन के रिगार्डिंग बात करते हैं तो आज से आईपीओ ओपन हुई है। यहाँ पे देखा जाए तो और दो दिन इस आईपीओ में समय बचा हुआ है अप्लाई करने के लिए। और अभी तक आपने अपने फैमिली मेम्बर्स और फ्रेंड्स का डीमैट अकाउंट ओपन नहीं करवा रखे हैं तो कमेंट सेक्शन में इंडिया के टॉप ब्रोकर्स फर्म Zerodha और Upstox का लिंक दिया गया, वहाँ से फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन करवा सकते हैं और आने वाले इस तरीके की बेहतरीन आईपीओ में अप्लाई करके आप अपने अलॉटमेंट चांस को बढ़ा सकते हैं। देखा जाए तो यहाँ पे दो दिन और बचा हुआ है इस आईपीओ में अप्लाई करने के लिए। आज के डेट में यदि आपने अप्लाई नहीं किया है तो टू रुपीज़ कंपनी के फेस वैल्यू है। प्राइस बैंड के अकॉर्डिंग यदि हम लोग देखें तो कटअप प्राइस इस कंपनी की फाइव हंड्रेड रुपीज़ निकल कर आ रही है। इसी कटअप प्राइस पर आप लोगों को अप्लाई करनी है। यदि यहाँ पे आप अप्लाई करते हैं और बीच में भी यदि किसी भी प्राइस बैंड को यदि आप सेलेक्ट करते हो तो यहाँ पे आप एलिजिबल नहीं होंगे। आपके जो अलॉटमेंट मिलने की chance of possibility lottery system के माध्यम से कटअप प्राइस पर ही बनने वाली है। मिनिमम एक लॉट अप्लाई कर रहे हैं तो उनके लिए तीस इक्विटी ऑफ शेयर आपको सेलेक्ट करनी होगी। ओवरऑल जो टोटल इशू साइज है उसको यदि हम लोग देखें तो लगभग तीन हज़ार बयालीस करोड़ की टोटल इशू साइज आपको देखने को मिल रही है। इस तीन हज़ार बयालीस करोड़ की इशू साइज में देखा जाए तो पूरी तरीके से ऑफर फॉर सेल है। इसमें fifty percent share Q I B category के पास जाएगी। देन यहाँ पे देखा जाए तो फिफ्टी परसेंट में से thirty five percent share retailers category के पास जाते हुए देखने को मिलेगा और पंद्रह percent share H N I category के पास आपको जाते हुए देखने को मिलेगी। बुक बिल्ड इशू आईपीओ है, B S E N S E दोनों जगह पर एक कंपनी लिस्ट होते हुए देखने को मिल जाएगी। वैसे इस आईपीओ के बारे में यदि हम लोग देखें आने वाले समय में इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो twenty fourth of November Friday के दिन इस आईपीओ में लास्ट और आखिरी दिन रहने वाला है अप्लाई करने के लिए। थर्टीन ऑफ नवंबर की बात करें तो यहाँ पे इस आईपीओ में अलॉटमेंट डेट रखी गई है आपको अप्लाई करने के लिए। और फर्स्ट ऑफ दिसंबर की बात करें तो यहाँ पे पैसे मिल जाएंगे यदि आपको अलॉटमेंट नहीं मिलती है तो। फोर्थ ऑफ दिसंबर को डीमैट अकाउंट में शेयर को क्रेडिट कर दी जाएंगे और फिफ्थ ऑफ दिसंबर को कंपनी लिस्ट होते हुए देखने को मिलेगी। कहाँ पे? तो B S E N S E दोनों जगह पर कंपनी की लिस्टिंग होते हुए देखने को मिल जाएगा। तो टाटा टेक्नोलॉजी आईपीओ में मिनिमम एक लॉट अप्लाई करने की प्लानिंग कर रहे हैं तो पंद्रह हज़ार आपके पास अमाउंट होनी चाहिए। और स्मॉल एच एन आई कैटेगरी में अप्लाई कर रहे हैं तो दो लाख दस हज़ार आपके पास अमाउंट होनी चाहिए। और बिग एच एन आई कैटेगरी में आप अप्लाई कर रहे हैं तो उसके लिए दस लाख पाँच हज़ार आपके पास अमाउंट होगी, तो जाकर यहाँ पे बिग एन आई कैटेगरी में आप अप्लाई कर सकते हैं। टाटा टेक्नोलॉजी आईपीओ के रिगार्डिंग यदि हम लोग देखें तो इस आईपीओ के पहले दिन के समाप्ति के जो यहाँ पे रिस्पांस देखने को मिला है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग रिस्पांस देखने को मिल रही है। एंकर इन्वेस्टर को देखा जाए तो पहले ही यहाँ पे एंकर इन्वेस्टर को एक करोड़ अंठावन लाख इक्कीस हज़ार इकहत्तर इक्विटी ऑफ शेयर ऑफर किया गया था। पूरी तरीके से एक करोड़ अंठावन लाख इक्कीस हज़ार इकहत्तर equity of share anchor investor को एलोकेट की जा चुकी है, जिसके अकॉर्डिंग बात करें तो लगभग तीन हज़ार करोड़ की इशू साइज में सात सौ इक्यानवे करोड़ एंकर इन्वेस्टर को एलोकेट की गई है। वहीं यदि हम लोग बात करें क्यू आई बी कैटेगरी की, तो क्यू आई बी कैटेगरी में ipo कितने नंबर ऑफ टाइम्स अभी तक सब्सक्राइब होते हुए देखने को मिल चुकी है, तो देख सकते हैं four point zero two times IPO subscribe होते हुए देखने को मिल चुका है। चार गुना से ज़्यादा क्यू आई बी कैटेगरी में सब्सक्रिप्शन फिगर दिखा रही है। देखा जाए तो हाल ही में जो भी mainboard ipo आई है उन सभी mainboard ipo में देखा जाए तो सबसे ज़्यादा इस ipo में पहले दिन रिस्पॉन्स देखने को मिल रही है। इतनी बड़ी इशू साइज़ की बात करें तो दो हज़ार तेईस की जो भी IPO mainboard IPO दो हज़ार करोड़ से ऊपर रही है, इतनी अच्छे रिस्पॉन्स पहले दिन किसी भी ipo में नहीं देखने को मिला है। क्यू आई बी हो गई और एन आई कैटेगरी में देखा जाए तो जिस तरीके से रिस्पॉन्स देखने को मिली उसके अकॉर्डिंग देखा जाए तो लगभग क्यू आई बी कैटेगरी की तरफ से लगभग आपको दो हज़ार एक सौ उन्नीस करोड़ की बोली लगाई गई है, जिसके कारण से ipo चार गुना क्यू आई बी कैटेगरी में सब्सक्राइब हो चुकी है। एन आई कैटेगरी की बात करें नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर कैटेगरी की, तो लगभग आपको ग्यारह गुना सब्सक्राइब हो चुका है। Ten point nine three times IPO subscription figure दिखा रही है। लगभग उनहत्तर lakh equity of share offer किया गया, जिसके अगेंस्ट में आठ लाख चौंसठ हज़ार इक्विटी ऑफ शेयर की बोली लग चुकी है। और पैसे के अनुसार से देखा जाए तो लगभग आपको देखा जाए तो चार हज़ार तीन सौ बाईस करोड़ की बोली लगने की वजह से ipo यहाँ पे ग्यारह गुना लगभग सब्सक्राइब एन आई कैटेगरी में ipo होते हुए देखने को मिली है। दस लाख से ऊपर वाले एप्लीकेशन में देखा जाए तो बिग एन आई कैटेगरी में ipo लगभग ग्यारह गुना से ज़्यादा सब्सक्राइब हुई है। उसके अकॉर्डिंग बात करें तो लगभग बिग एन आई कैटेगरी में जो सब्सक्रिप्शन फिगर देखने को मिली है उसमें दो हज़ार नौ सौ तिरपन करोड़ की बोली लगने की वजह से ipo ग्यारह गुना सब्सक्राइब हुई है। स्मॉल एन आई कैटेगरी की बात करें तो लगभग दस गुना सब्सक्राइब होते हुए देखने को मिला है। यदि हम लोग बात करें तो लगभग एक हज़ार तीन सौ उनहत्तर करोड़ की बोली लगने की वजह से दस गुना ipo सब्सक्राइब हुई है। रिटेलर्स कैटेगरी की बात करें तो रिटेलर्स कैटेगरी में ipo पाँच गुना सब्सक्राइब होते हुए देखने को मिला है। रिटेलर्स कैटेगरी में ipo अच्छी खासी रिस्पॉन्स दिखा रही है। यहाँ पर देखा जाए तो अभी तक की जो एप्लीकेशन लगी है उसके अकॉर्डिंग यदि हम लोग बात करें तो लगभग जो सबसे ज़्यादा अमाउंट्स के अकॉर्डिंग बात करें तो आपको रिटेलर्स की तरफ से ज़्यादा से ज़्यादा अभी तक इन्वेस्टमेंट देखने को मिली। चार हज़ार दो सौ सत्ताईस करोड़ की बोली लगने की वजह से ipo पाँच गुना रिटेलर्स कैटेगरी में सब्सक्राइब हो चुकी है। एम्प्लॉय कैटेगरी की बात करें टाटा टेक्नोलॉजी कंपनी के यदि आप एम्प्लॉय हैं तो यहाँ पे आप लोगों को एक गुना ipo सब्सक्राइब हो चुकी है। लेकिन शेयर होल्डर्स कैटेगरी की बात करें तो इसमें भी आप लोगों को लगभग जो दस परसेंट इसके टोटल इशू साइज की रिजर्व रखी गई थी, इसकी बात करें तो five point four nine times IPO subscribe हो चुका है। यानी कि इस ipo में भी प्रोपोर्शनेट बेसिस पर अलॉटमेंट मिलने वाली है। लगभग देखा जाए तो पाँच गुना ipo सब्सक्राइब अभी तक हुई है, तो यहाँ पे पाँच लॉट यदि आपने अप्लाई किया है तो एक लॉट आपको फिक्स करके मिल जाएगी। यदि यहाँ पे देखा जाए तो मैक्सिमम तेरह लॉट एक DEMAT ACCOUNT से आप अप्लाई कर सकते हैं, दो लाख तक की यहाँ पे शेयर शेयर होल्डर्स कैटेगरी में अप्लाई कर सकते हैं। तो उस कंडीशन में अलॉटमेंट मिलने की चांस और पॉसिबिलिटी आपको फिक्स रहेगा कि एक लॉट आपको मिल जाएगी, लेकिन उसके बाद शेयर आपको एलोकेट किए जाते हैं तो उस बेसिस पर एलोकेशन की जाएगी कि सबसे ज़्यादा एप्लीकेशन किन के द्वारा लगाए। बारह गुना भी जो एप्लीकेशन लगाए गए होंगे, पहले तेरह गुना को एक एक शेयर एलोकेट की जाएगी, देन बारह गुना को, देन यहाँ पर दस एप्लीकेशन लगाए होंगे तो दस एप्लीकेशन वाले से एक एप्लीकेशन सेलेक्ट किया जाएगा। तो इस बेसिस पर आपको प्रोपोर्शनेट बेसिस पर अलॉटमेंट शेयर होल्डर्स कैटेगरी में अलॉटमेंट मिलने की चांस ऑफ पॉसिबिलिटी बन रही है। तो आप में से कितने दोस्त शेयर होल्डर्स कैटेगरी में भी अप्लाई कर रहे हैं और रिटेलर्स कैटेगरी में, या आप लोग स्मॉल एच एन आई कैटेगरी में या बिग एच एन आई कैटेगरी में अप्लाई कर रहे हैं, कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। और वैसे कौन सी ऐप यूज़ कर रहे हैं अप्लाई करने के लिए, Zerodha, Upstox या ग्रो या एंजल वन। वैसे देखा जाए तो यदि अभी तक आपने DEMAT ACCOUNT ओपन नहीं करवा रखे हैं तो कमेंट सेक्शन में इंडिया के टॉप ब्रोकरेज फर्म Zerodha और Upstox का लिंक दिया गया, वहाँ से आप फ्री में DEMAT ACCOUNT ओपन करवा सकते हैं। पहले दिन के समाप्ति के बाद यदि हम लोग नंबर की बात करें तो लगभग 5.75 टाइम्स ipo सब्सक्राइब हो चुकी है। लगभग देखा जाए तो 12,946 करोड़ की बोली लगते हुए देखने को मिली है, जो कि अभी तक की जो पैसे पहले दिन के समाप्ति के बाद इस ipo में लगी है उसके अकॉर्डिंग बात करें तो लगभग एक लाख करोड़ तक की भी बोली इस ipo में लगते हुए देखने को मिल सकती है। सभी कैटेगरी को यदि हम लोग मिलाकर देखेंगे तो तीसरे दिन की समाप्ति के बाद यदि इस ipo में मल्टीपल DEMAT ACCOUNT से आप अप्लाई करते हैं फैमिली और फ्रेंड्स के, तो अलॉटमेंट मिलने की चांस ऑफ पॉसिबिलिटी ज़्यादा रहेगी। और अभी तक आपने DEMAT ACCOUNT ओपन नहीं करवा रखे हैं तो कमेंट सेक्शन में इंडिया टॉप ब्रोकरेज फर्म का लिंक दिया गया है, फ्री में वहाँ से DEMAT ACCOUNT ओपन करवा सकते हैं। वैसे वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, आपके एक लाइक मोटिवेट करता है कि आप सभी दोस्तों के लिए ऐसे ही रेगुलर इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाते रहो। इसकी जो ग्रे मार्केट प्रीमियम है उसको यदि हम लोग देखें तो थ्री हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़ पर मॉर्निंग में इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम को हम लोगों ने देखा था। अभी देखा जाए तो थ्री हंड्रेड एटी रुपीज़ के अराउंड इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम कारोबार कर रही है। लगभग देखा जाए तो यहाँ पे आठ सौ अस्सी रुपये की लिस्टिंग प्राइस हो सकती है और एक डॉट पर लगभग सेवेंटी एट परसेंट तक की प्रॉफिट मिलने की चांस और पॉसिबिलिटी बनते हुए देखने को मिल रही है। लगभग बारह हज़ार तक की प्रॉफिट पंद्रह हज़ार के इन्वेस्टमेंट अमाउंट पे ipo आराम से देती हुई देखने को मिल रही है। तो किस कैटेगरी में आप अप्लाई कर रहे हैं कमेंट्स करके मुझे जरूर बताइएगा। और आप में से कितने दोस्त आज के डेट में अप्लाई कर दिए या कल या परसों अप्लाई करने वाले, कमेंट्स करके बता सकते हो। सो आई होप आपके लिए सारी इन्फॉर्मेशन यूजफुल है। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।